हलो एब्रिवन बेलकम टू दा र्वाय रिब्यूज इस धर्टी पर विभीन परकार के प्राणी पाई जाते कुछ लोग हवाव में लटक जाते हैं कुछ लोग हवाव में उड़ जाते हैं अब कुछ लोग अपना फिचवाडा जो है जमीन में छिलवा लेते हैं अब इसी कुछ लोग बिना बोटका गटके हुए ही उट्टर से डच्छी न पूराप से पच्छी मेरा करने का मतलब है कि जाते कहीं आ और है पहु जाते कहीं और है इस लेडिज को ही डेक लिजे मतलब कि कि किसकी कारीगरी किसी और को भारी पढ़ जाएगी यह देखिए कैसे फू कि और को फाइडा हो जाए यह अशकर्ट भी मिल गया है और शुगर्ट भी ले लिए भाईचा आप क्या ही बात कहा चकते हैं यह बच्छा यह क्या कर रहा है लेकिन जो भी कर रहा है मझे डार कर रहा है डोस्टो इस हैवी ड्राइबर कोई देख लीजे इसको यह नहीं मा भाईचा पानी को टपा रहा है लेकिन लेकिन के क्या अरो भाईचा बीच मलदार महीं छोड़कर भाग गई से यह तो धोका ऐसा रासर आयम सोरी बाबू दोस्टो यह बैक फिलिप मारा है देखना हुआ कि कि कितने दूटक जाता लटक गयो है बाईचा आप फिलिप मारत और क्या है वी ड्राइविग कर रहा है आपको देखा अचंबा हो जाएगे इस तरीके से सब्षाइकिल से पानी को पार कर डाले से कुछ लोग तो इससे भी जाना है घर में इस जमें पानी को देखे किस तरीके से बाहार निकाला जा रहा है बैया अरो वाया यह क्या एग टुकडाइडर दू एक टुकडाइडर इसको कटने असली हैवी ड्राइवर अरे दददददददददददददददद मतलग पीछे डान सब आगे कंड किया जा रहा है वो भी खुलम खुला हम तो डूबेंगे चानम तुम को भी लेकर डूब जाएंगे घर देंगे घर साले डॉस लोग इतने हरामी होते हैं बाया लेकर गिर गया है जिश्टो इस टिरिया एक एसी परजाती होती है चो खुले जगाव में भी खुड को पतका कर ठोकर किसी को भी आ सकती है जैसा कि इस लेडी के साथ हुआ इडिस बैलेंस होकर सिदक सिदा पाउंड यानि टलाब में जाकर गिर गई है गिर और यह देखे अपनी पतनी को मारने का नया तरीका इसने धूंड लिया है बड़ा सा पेट से दोस्टों यह स्केटिंग कर रहा था लेकिन तभी यह स्केटिंग पीछे और यह खुट आगे चल गया है रगड़ते हुए रगड़ाया तो यहाँ पर यह भी है अपनी नए नवेली पतनी को सिरीज से जैसे निचे लेकर उटरा भईया रगड़ा गई से यह भीग आप इसे क्या कहेंगे बच्वा यह फिल्म का रिकाउडिंग कर रहा था अपने खाना क्या खा रहा है लेकिन तभी किसी डूसरे ने मुह मार कर निकल लिया यह रहा है प्लानिंग के टार्ट एक लेकर भागा डूसरा यह रहा है पाटी करते हुए पाटी तो यहाँ पर बदला तो यहाँ पर पटा नहीं क्या है घर का रिरुबेशन करवाना इसको भारी पड़ गया है थोड़ा से और इसको खर्चा करना पड़ेगा क्या कहेंगा मतलब कि कभी कभी ऑबर्लोडिंग करना भारी पड़ जाता है क्योंकि अगर बिर्ट के नीचे से निकलो तो भाईया काही गैप क्या ही होगा तो दोस्तों आपको वीडियो कैसा लगा अगर अच्छा लगा तो लाइक किजिए सब्सक्राइब किजिए शेर कि और हां कोमेंट बक्स में लिख कर बताईए कि आपको ये वीडियो कैसा लगा मिलते हैं आपको नेक्स वीडियो में टप टक के लिए धन्यवाद